नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ महिंद्रा एंड mahindra finance के बारे में, जो एक महिंद्रा महिंद्रा ग्रुप के ही कंपनी है और इस ग्रुप के ही जितने सारे कंपनीज है, सारे कंपनीज में उतना शायद आपको पॉजिटिविटी नहीं दिखेगा, मगर कुछ कंपनीज में आपको बहुत ज़्यादा तेजी और बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी देखने को मिलेगा। तो उसी से जुड़े हुए कंपनीज के बारे में बात करूंगा, जो कंपनी दिखाई तो बहुत दिनों तक एक प्रेशर में देखने को मिला था और आज इस इस कंपनी का डेटा देखेंगे तो 52 वीक का हाई ब्रेक करने वाला है। तो 52 वीक का हाई ब्रेक करने वाला है, इस हिसाब से कंपनी का ग्रोथ और पोटेंशियल बढ़ने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत कुछ यहाँ पे आपको सीखने को जानने को मिलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information, update, news इसी चैनल के माध्यम से मिलता रहेंगे। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो कंपनी कौन सा है? कंपनी का नाम है, आप देख सकते हैं महिंद्रा एंड mahindra finance. देखिए महिंद्रा एंड mahindra finance के बारे में बात करूं तो ये एक एनबीएफसी है, मतलब नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है, जो देखा जाए तो फाइनेंस इंडस्ट्री में खुद का नाम तो दाखिल करा चुके हैं, फिर भी इस कंपनी बहुत छोटा है बाकी कंपटीटर के हिसाब से। 28,000, चलो 29,000 करोड़ के मार्केट कैप आप बोल सकते हैं। तो इतना मार्केट कैप आप बोल सकते हैं, उस हिसाब से कंपनी काम कर रहा है। इस कंपनी के एक मंथ की चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं तो पॉजिटिव में दिखेगा, 6 मंथ के ओपन कर दूं तो 16% तक रिटर्न दिखेगा, एक साल में करीबन 50% तक रिटर्न दिखेगा और 5 साल में करीबन 50% का रिटर्न और सॉरी 5 साल में करीबन 20% का लॉसेस और मैक्सिमम चार्ट पर ओपन कर दूं तो अराउंड 700% का रिटर्न दे चुके हैं। तो देखिए जब से कंपनी स्टार्ट हुआ तब से लेकर कंपनी एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला था। उसके बाद कंपनी लगातार लगातार गिरावट हुआ और कंटिन्यूसली उस गिरावट के माहौल के पीछे कुछ लॉजिक भी है, कारण भी है। उसके बाद कोविड के सिचुएशन में भारी क्रैश देखने को मिला था, उसको फिर से रिकवरी किया, मगर पहले जो प्रीवियस हाई था उस ब्रेक, उसको ब्रेक नहीं कर पाया। तो मैं टेक्निकली चार्ट पैटर्न में डिटेल्स में दिखाऊंगा, उससे पहले कंपनी के कुछ पैरामीटर्स आपको दिखा देता हूँ। अगर इस कंपनी के ध्यान से देखेंगे तो निफ्टी मिड कैप 150 के अंदर इस कंपनी को देखने को मिलेगा। तो कंपनी के टोटल जो फिगर आउट है आप ध्यान से देखना, कंपनी का 52 वीक का हाई यहाँ पे ब्रेकआउट होने वाला है, अचीव भी होने वाला है। उसके हिसाब से कंपनी एक साल में मतलब 365 डेज में कंपनी करीबन करीबन 51% का रिटर्न दे चुके हैं। अगर वही एक मंथ के डेटा आपको दिखा दूं, करीबन 2% का रिटर्न दिया, उतना खास रिटर्न यहाँ पे नहीं दिया। तो इस कंपनी के मैं कुछ पैरामीटर्स आपको दिखाऊंगा जहाँ पे आपको कंपनीज के बारे में जानकारी और भी मिलेगा। तो चलो सबसे पहले मैं इसका डिटेल्स के बारे में बात करूं तो कंपनी ने लो कब किए थे मार्च 2022 में, और वो भी आप देखेंगे 128 रुपीज़ का।
और यहाँ पे देख सकते हैं जनवरी 2023 थर्ड जनवरी में कंपनी ने हाई किए थे 200 मतलब 247 में, और वो भी नया सालों में। तो कंपनी का जो डिलीवरी रिपोर्ट है वो बताएंगे कि कंपनी के ऊपर इंस्टीट्यूशन कितना भरोसा करते हैं। देखिए कंपनी के ऊपर ट्रेडिंग वैल्यूएशन जो दिखा रहा है, यहाँ पे देखिए जो आ, मतलब डिलीवरी का जो रिपोर्ट दिखा रहा है उसके हिसाब से अच्छा खासा डिलीवरी यहाँ पे उठाया जा रहा है। 53% कोई छोटा मोटा डिलीवरी नहीं है, अच्छा खासा डिलीवरी माना जाता है। इसी चीज़ को मैं ध्यान से आपको दिखाऊं, डिटेल्स में आपको दिखा दूं, तो आप देख सकते हैं जो डिलीवरी का जो रिपोर्ट है कुल मिलाकर दिसंबर से जनवरी तक आपको डिलीवरी का जो परसेंटेज दिखेगा तो उतना खास नहीं दिखेगा। तो कभी भी डिलीवरी बहुत ड्रॉप हो चुके हैं। थर्ड जनवरी में कंपनी ने हाई तो किए थे, मगर उस दिनों में ही कंपनी का कम डिलीवरी उठाया गया था, मतलब हाई लेवल में कंपनी बाय करने के लिए कोई तैयार नहीं था, फिर भी 23% का डिलीवरी उठाया गया है। चार मतलब फोर्थ जनवरी में कितना 36%, फाइव फिफ्थ जनवरी में 18% डिलीवरी बहुत ज़्यादा ड्रॉप हुआ था। उसके बाद फिर से जंप किया 55% के आसपास, नाइन जनवरी में करीबन 39% के आसपास, टेन जनवरी में 53% के आसपास। इसका मतलब डिलीवरी का जो परसेंटेज यहाँ पे देखने को मिला उतना खास नहीं है। आप कहेंगे सर खास नहीं है क्यों बता रहे हैं? क्योंकि देखिए अगर यहाँ पे 60% के ऊपर डिलीवरी देखने को मिलता तो सोचना वहाँ पे एफ I S और डी I S दोनों ही इन्वॉल्व हो चुके थे। मगर यहाँ पे जो डिलीवरी उठाया जा रहा है वो ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलेगा पब्लिक के द्वारा। आप इसकी प्रोमोटर के बाद प्रोमोटर के जो होल्डिंग है 52% के आसपास, उसके बाद देखिए एफ I S के पास 16%, डी एस के पास 22% और पब्लिक के पास कितना 8% का होल्डिंग है। इसका मतलब इस कंपनी के ऊपर हर किसी का नज़र है, हर इंस्टीट्यूशन का नज़र है। देखिए एक चीज़ आप ध्यान से देखना, एफ I S पिछले बार कितना था, पिछले क्वार्टर में 17% का होल्डिंग था और इस मतलब क्वार्टर सेकेंड में कंपनी 22% तक होल्डिंग ले लिया। इसका मतलब डिलीवरी होल्डिंग बढ़ा चुके थे, क्योंकि उसको पता था कि अच्छा खासा एक रैली आने वाला है। उसी बेसिस में देखा जाए तो कंपनी का एक अच्छा खासा रैली भी यहाँ पे आपको देखने को मिला। कोविड के सिचुएशन में कंपनी का प्राइस हो गया था करीबन सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास। वहाँ से कंपनी देखिए अच्छा खासा एक जर्नी भी दिखाया और यहाँ पे जो टॉप किया, यहाँ पे टॉप लेवल जो किया वो लेवल बहुत स्ट्रॉन्ग एक रेजिस्टेंट लेवल देखने को मिला। तो आप कहेंगे सर क्या अभी एंटर होना चाहिए? मैं जरूर कहूँगा यहाँ पे बिल्कुल एंटर मत हो जाइएगा, क्योंकि यहाँ पे जो कैंडल पैटर्न मुझे दिख रहा है वो कैंडल पैटर्न मुझे यहाँ पे शूटिंग स्टार जैसे कैंडल पैटर्न दिख रहा है। तो शूटिंग स्टार हमेशा कहते हैं कि जब शूटिंग स्टार बनते हैं हायर पॉसिबिलिटी होते हैं स्टॉक में फिर से गिरावट होने का। तो मेरे हिसाब से स्टॉक में गिरावट का चांसेस ज़्यादा है। अगर आप सेलिंग साइड में भी काम करेंगे, अगर फ्यूचर एंड ऑप्शंस में भी काम करते हैं तो इसके ऊपर स्टॉप लॉस लगाकर काम कर सकते हैं, क्योंकि जो यहाँ पे कैंडल दिख रहा है उस कैंडल से बता रहा है कि यहाँ पे वॉल्यूम भी उतना इंक्रीज नहीं हुआ, इसका मतलब हायर चांसेस है स्टॉक में यहाँ से गिरावट होने का।
इसका मतलब यहाँ पे जो 52 वीक का हाई ब्रेक करने वाले हैं, जो प्रीवियस कोविड के सिचुएशन का जो लेवल्स है उस लेवल को ब्रेकआउट यहाँ पे दिखा रहा है, मगर वो लेवल को मेरे हिसाब से इतना जल्दी तोड़ नहीं पाएंगे। अगर तोड़ भी दिया, इसको तोड़ भी दिया तो प्लीज़ एंटर मत हो जाइएगा, उसको फिर से रिटेस्ट कर, रिट्रेसमेंट करने दीजिए, उसको रिवर्सल करके फिर से ब्रेकआउट होने दीजिए, तब इसके ऊपर एक अच्छा खासा रैली मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा। और नेक्स्ट लेवल जो होगा आपको इस लेवल तक देखने को मिल सकता है, 330 तक मिल सकता है। अभी फिलहाल के लिए मुझे तो सेलिंग साइड का पॉसिबिलिटी दिख रहा है। यहाँ पे चार्ट पैटर्न जो बन रहा है, यहाँ पे जो कैंडल बना है उस कैंडल के हिसाब से यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम भी कितना स्ट्रॉन्ग है। इसका मतलब सेलर साइड बहुत ज़्यादा एक्टिव है और सेलर साइड एक्टिव होने के कारण स्टॉक के इ-, इसके नीचे से स्टॉक में एक अच्छा खासा फॉल आउट आपको देखने को मिल सकता है। आप कहेंगे सर कितना दूर तक गिर सकते हैं? पहले बता दूं कंपनी 200 डेज ईएमए का जो यहाँ पे रेंज, इस लेवल तक तो वो आ सकते हैं। उस लेवल का अगर ब्रेकआउट करे तो फिर से वही रेंज तक जा सकते हैं जो प्रीवियस रेंज को वो टच किए थे। तो अभी देखना है क्या होने वाला है, तो वॉच करिए और इस वीडियो को कोई as a buy and sell का रिकमेंडेशन मत लीजिएगा, आप एक बार रिसर्च करना, उसके बाद कुछ भी डिसीजन लेना। तो आप हमारा लर्निंग ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे TELEGRAM का लिंक दिया गया है, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और इस वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट करना और इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।